हेलो फ्रेंड्स, तो आज फिर लेके आए हैं कुछ डिफरेंट रेसिपी। तो चलिए इसको बनाते हैं। यहाँ पर हमने soyabeen ली है, उसको गर्म पानी में भिगोने के लिए 20 मिनट के लिए रख दिया था। और यहाँ ये सभी सब्जियाँ ली हुई हैं कटी हुई। तो चलिए इसको स्पेशल तरीके से बनाते हैं। फ्राई पैन लिया है, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है, उसमें हमने जीरा ऐड किया है। जीरा हल्का सा भुन जाए उसके बाद इसमें ये एकदम से प्याज डालेंगे, एकदम लच्छेदार जो कटे हुए हैं। चाहे आप इस तरह कट कर सकते हैं, चाहे आप छोटा-छोटा भी कट कर सकते हैं। अब इसमें हरी मिर्च कटी हुई ऐड की है हमने। इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें कटी हुई शिमला मिर्च ऐड करेंगे। फिर इसमें हम कटी हुई गाजर ऐड करेंगे। उसके बाद कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। तो सभी सब्जियाँ एकदम से एक साथ मिक्स कर ली हैं। इन सबको खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी सब्जियों को। सभी सब्जियों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। कोई भी चीज़ हो, कोई भी रेसिपी हो, बिना नमक डाले वो रेसिपी कंप्लीट नहीं होगी। अब इसमें मसाले डालते हैं जो कि सब सबसे मेन होते हैं। लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर एक चम्मच, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और थोड़ा सा इसमें हमने गरम मसाला ऐड किया है। अब इसमें हम एक चम्मच टोमेटो केचप डालेंगे, एक चम्मच इसमें चिली सॉस डालेंगे, एक चम्मच हम इसमें सोया सॉस ऐड कर रहे हैं और बस इन सभी सब्जियों को मिक्स कर लेंगे। सभी सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। देखिए हमने ज़्यादा इनको नहीं पकाया है। अब थोड़ा सा ग्रेवी बनाने के लिए इसमें हम पानी ऐड करेंगे, जिससे थोड़ा सा ग्रेवी हमारी बन जाए। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा ये एक कप हमने यहाँ पर पानी यूज़ किया है थोड़ा। उसके बाद इसमें हम ये soyabeen ऐड कर देंगे और soyabeen मसाले को सभी को खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसी तरह से मिक्स करने के बाद तो ये सभी मसाला soyabeen अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम नींबू अच्छे से निचोड़ देंगे। नींबू डालने से टेस्ट और सुपर टेस्टी बन जाएगी ये रेसिपी। कटा हुआ इसमें हम धनिया ऐड करेंगे। इसी तरह से पूरे में हमने धनिया ऐड कर दिया। तो ये हमारी soyabeen की बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनके तैयार हुई है। इसको आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, क्योंकि मैंने खा के टेस्ट किया तो मुझे पता है बहुत टेस्टी है। तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। आपके बच्चों को, सभी को, घर में फैमिली में सभी को पसंद आएगी। Thanks for watching my video.